हेलो दोस्तों, नमस्कार। Stock market share YouTube channel में आपका स्वागत है। अभी हम बात करने वाले हैं सर्वेश्वर फूड लिमिटेड शेयर की, क्योंकि इसके संबंध में जो 22 तारीख को मीटिंग होनी थी वो फ़िलहाल मीटिंग होती हुई दिखाई दी है और उसमें कुछ बहुत बड़े-बड़े निर्णय लिए गए हैं फंड रेजिंग से संबंधित, जिसे हम इस वीडियो में डिटेल से चर्चा करने वाले हैं। अगर हम उसके ब्रीफ की बात करें तो यहाँ पे जो पहला निर्णय लिया गया है वो ये क्यूआईपी के माध्यम से ये या फिर राइट इशू के माध्यम से ये अच्छा खासा एक फंड रेजिंग करने वाले हैं। साथ और साथ ही साथ ये वारंट को शेयर में कन्वर्ट करके भी ये फंड रेजिंग करने वाले हैं। इसके अलावा कुछ और भी निर्णय ये लेते हुए दिखाई दिए हैं, जिसे हम इस वीडियो में डिटेल से देखने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें इसके चार्ट पैटर्न की, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि जब ये मार्केट ओपन है उस समय ये फ़िलहाल पाँच परसेंट का इसमें अभी भी अपर सर्किट लगा हुआ है और ये अपर सर्किट इसलिए लगता हुआ दिखाई दे रहा है क्योंकि जो फंड रेजिंग से संबंधित न्यूज निकल के आई है उसके कारण ये अपर सर्किट लगता हुआ दिखाई दे रहा है। और एक चीज़ और आपको बता दूं, उसमें जो फ्लोर प्राइस होता है उसको भी तय कर दिया गया है कि कितने पे ये जो है फंड रेजिंग होने वाली है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं फ़िलहाल ये जो कंपनी है कभी चार रुपये और पाँच रुपये के आसपास हुआ करती थी, ये फ़िलहाल तेरह रुपये पचास पैसे पे ट्रेड करती हुई वर्तमान में दिखाई दे रही है। अगर हम पाँच दिन के चार्ट पैटर्न की बात करें तो इस कंपनी ने लगभग बीस परसेंट का रिटर्न निकाल के दे दिया है, जबकि एक महीने के चार्ट पैटर्न की बात करें तो इस कंपनी ने पूरा बानवे से तिरानवे परसेंट का रिटर्न निकाल के दे दिया है अपने शेयर होल्डरों को। वहीं अगर छः महीने की बात करें तो ये जो कंपनी है छः महीने में आप देख सकते हैं मात्र मात्र आठ से नौ परसेंट ही रिटर्न निकाल के देता हुआ नजर आ रहा है। और इसमें ये जो गिरावट आप देख रहे हैं वो फिलहाल उसी पे फिर से ये पहुंचता हुआ दिखाई दे रहा है। वहीं अगर एयरटेल डेट की बात करें तो ये जो कंपनी है एक सौ तीस परसेंट का रिटर्न निकाल के देता हुआ दिखाई दे रहा है, जबकि अगर हम एक साल की बात करें तो ये जो कंपनी है एक साल में साठ परसेंट का रिटर्न निकाल के दी है। लेकिन गिरावट आप देख रहे हैं ये फिलहाल इसलिए आया है क्योंकि इस कंपनी ने क्योंकि इस कंपनी ने यहाँ पे स्प्लिट दिया था और बोनस भी देते हुए नजर आई थी, जिसके कारण ये फिलहाल गिरावट देखी गई है। और अभी ये चार्ट पैटर्न एडजस्ट नहीं हुआ है, जिसके कारण इसमें आप यहाँ पे देख रहे हैं कि फिलहाल ये साठ से इकसठ परसेंट का ही रिटर्न निकाल के देता हुआ दिखाई दे रहा है। वहीं अगर हम बात करें इसके मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की तो ये अभी तिरासी परसेंट का ही रिटर्न निकाल के देता हुआ दिखाई दिया है। और ये जो कंपनी लिस्ट हुई थी दो हज़ार अट्ठारह में, तब से लेके अभी तक मात्र तिरासी से चौरासी परसेंट ही रिटर्न निकाल के देता हुआ नज़र आ रहा है। अब हम अगर बात करें इसके न्यूज़ की, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं जो अनाउंसमेंट या न्यूज़ निकल के सामने आई है वो फ़िलहाल तेईस तारीख को ही निकल के आती हुई दिखाई दी है। और ये जो बाईस तारीख को मीटिंग हुई है उसमें क्या-क्या निर्णय लिया गया है उसके बारे में इसमें डिटेल से बताया गया है। तो चलिए हम इसे एक एक करके देख लेते हैं।
तो दोस्तों आप यहाँ पे देख रहे हैं फिलहाल ये 22 तारीख को यहाँ पे डेट पड़ी हुई है और ये जो है थर्सडे को फरवरी 22 को ये मीटिंग होते हुए नजर आई है। और ये जो मीटिंग हुई है उसमें जो निर्णय लिया गया है उसके बारे में यहाँ पे डिटेल से जानकारी देते हुए नजर आ रहे हैं कि जो fund raising augment the long term financial resource, अर्थात फाइनेंशियल रिसोर्स के लिए ये जो है एक फंड रेजिंग करने वाले हैं और उसमें कौन कौन से फंड रेजिंग किस किस माध्यम से करने वाले हैं उसके बारे में ये पूरा डिटेल से यहाँ जानकारी देते हुए दिखाई दे रहे हैं। जिसे हम अगर बात करें तो यहाँ पे आप देखिए कि लगभग नौ हज़ार आठ सौ चौरानवे लाख, जिसे हम ये कह सकते हैं कि लगभग 100 करोड़ का ये एक फंड रेजिंग करते हुए दिखाई देंगे। और किस आधार पे देंगे, ये प्रेफरेंशियल इशू के आधार पे ये 100 करोड़ के आसपास का फंड रेजिंग करने वाले हैं। और इसमें काम क्या करने वाले हैं यहाँ पे डिटेल से बत-, बता रहे हैं कि लगभग 10 करोड़ 20 लाख शेयर ये वारंट को कन्वर्ट करने वाले हैं शेयर में, जिसका जो फेस वैल्यू होने वाला है एक रुपया होने वाला है। और ये नौ रुपये सत्तर पैसे पे ये जो है फ़िलहाल ये कन्वर्ट करते हुए दिखाई देंगे। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि इनका ये जो पहला फंड रेजिंग जिस माध्यम से कर रहे हैं वो प्रेफरेंशियल इशू के माध्यम से करते हुए दिखाई दे रहे हैं, जिसमें अंठानवे करोड़ चौरानवे लाख का ये फंड रेजिंग पहला ये करते हुए दिखाई दे रहे हैं। और ये जो यहाँ पे दिखाई दे रहा है कि इसका जो इशू प्राइस रखा गया है वो 9.70 रखा गया है, अर्थात नौ रुपये सत्तर पैसे रखा गया है। तो यहाँ पे आप आगे आने वाले समय में देख सकते हैं कि जैसे इससे संबंधित न्यूज निकल के सामने आएगी, पूरा शेयर होल्डर का अप्रूवल मिलता हुआ नजर आएगा। तो ये जो कंपनी है फिलहाल साढ़े तेरह रुपये के आसपास ट्रेड करती हुई दिखाई दे रही है, वो नौ रुपये सत्तर पैसे के आसपास भी आती हुई देखने को मिल सकती है। अब हम अगर बात करें दूसरे न्यूज़ की, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं क्यूआईपी या एनी अदर माध्यम से ये फिलहाल अधिकतम 100 करोड़ का ये फंड रेजिंग करने वाले हैं। और फिलहाल इसमें जो 50 करोड़ की ये फंड रेजिंग जो करने वाले हैं वो क्यूआईपी के माध्यम से कर सकते हैं, एडीआर, जीडीआर, एफसीसीबी या एनी अदर मेथड जो होगा वो फिलहाल उससे करते हुए दिखाई दे सकते हैं, या फिलहाल राइट इशू के माध्यम से ये करते हुए दिखाई दे सकते हैं। अब इसका निर्णय कब लिया जाएगा इसके बारे में नीचे ये डिटेल से बताएंगे, जिसे अभी हम आगे देखने वाले हैं। लेकिन फिलहाल यहाँ पे आप देख रहे हैं कि 50 करोड़ की ये फंड रेजिंग करने वाले हैं और उसमें से जो कुल मिलाकर ये फंड रेजिंग करने वाले हैं 100 करोड़ का, लेकिन पहले ये 50 करोड़ की फंड रेजिंग करते हुए नजर आएंगे, जो कई माध्यम से ये करते हुए दिखाई दे सकते हैं। अब हम अगर बात करें अगले न्यूज़ की, तो ये फ़िलहाल जो अगला न्यूज़ दिखाई दे रहा है उसमें ये बता रहे हैं कि ये जो इनका अथराइज शेयर कैपिटल है कंपनी का, उसे ये बढ़ाने वाले हैं और ये बढ़ा के कितना करने वाले हैं इसके बारे में ये आगे बता रहे हैं कि फ़िलहाल जो अथराइज कैपिटल है वो इनके पास लगभग 100 करोड़ का अथराइज कैपिटल बना हुआ है, जिसे ये बढ़ा के एक सौ 20 करोड़ का करने वाले हैं, अर्थात अर्थराइज कैपिटल में ये 20 करोड़ की वृद्धि करने वाले हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये जो कंपनी है फ़िलहाल तीन जो है अप्रूवल इस मीटिंग में देते हुए दिख, जो कमेटी बैठी थी वो इसे अप्रूव करते हुए दिखाई दी है, जिसे हम ऊपर अभी देख चुके हैं। अब हम अगर बात करें इनसे संबंधित जो अप्रूवल लेना है शेयर होल्डरों का, उससे संबंधित जो मीटिंग होने वाली है कब होने वाली है, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जो जनरल मीटिंग होने वाली है, अर्थात ईजीएम की जो मीटिंग होने वाली है वो 16 मार्च 2024 को होने वाली है। और इसी से इन तीनों जो ऊपर न्यूज़ अभी हम देखे हैं उनसे संबंधित ये अभी चीज़ों पे उस दिन फाइनल मोहर लगता हुआ दिखाई देगा और उसी दिन शेयर होल्डर से संबंधित जो अप्रूवल चाहिए उसके संबंध में भी कुछ न्यूज़ निकल के साथ आती हुई दिखाई दे सकती हैं, जिसके बारे में यहाँ पे बता रहे हैं कि decide to seek approval of the share holders of the company through the extraordinary general meeting, अर्थात ईजीएम की मीटिंग में ये पूरा डिसाइड होता हुआ दिखाई देगा। तो दोस्तों ये जो 16 तारीख का जो डेट है, जो 16 मार्च का डेट है, इसे याद रखिएगा क्योंकि इस दिन बहुत कुछ धमाका होता हुआ दिखाई दे सकता है। बात करें आज के कारोबार की, तो चूंकि अभी मार्केट ओपन है तो यहाँ पे आप देख रहे हैं फिर भी इसमें लगभग इक्यावन लाख शेयरों की ट्रेडिंग हो रही है और पूरा का पूरा ये डिलीवरी उठता हुआ दिखाई दे रहा है, जो ये बता रहा है कि इस पे जो इन्वेस्टर हैं उनका भरोसा कितना ज़्यादा बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि इसमें अच्छा खासे वॉल्यूम के साथ तो ट्रेडिंग हो ही रही है, साथ ही साथ इसमें अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ डिलीवरी भी उठाते हुए नज़र आ रहे हैं जो रिटेल जो इन्वेस्टर हैं वो। अगर हम बात कर लें आज के बाइंग और सेलिंग आर्डर की, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं लगभग अभी भी इसमें दस लाख उनहत्तर हज़ार एक सौ बानवे शेयरों की टोटल बाइंग आर्डर लगी हुई है और ये सेलिंग आर्डर इसमें अभी भी लगता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है। और ये इसलिए संभव है क्योंकि इस शेयर में अभी अपर सर्किट में ये शेयर बात करता हुआ देखने को मिल रहा है और ये इसलिए संभव हो सका है क्योंकि इसमें लगातार अपडेट पे अपडेट आ रहे हैं और इसी से संबंधित अब फंड रेजिंग से संबंधित अपडेट आने के कारण इसमें फिर से ये शेयर रॉकेट बनता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन एक चीज़ आप यहाँ पे कहना चाहेंगे जो रिटेल इन्वेस्टर हैं उनसे कि इसमें कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले इसके बारे में पूरा फुल एनालिसिस ज़रूर करिए और साथ ही साथ इसके बारे में पूरी डिटेल जानकारी लेने के बाद ही कोई भी इन्वेस्टमेंट करने का प्रयास करिए, ताकि आपका पैसा और निवेश दोनों सुरक्षित रहे और साथ में आपका भविष्य भी। और जब भी इन्वेस्टमेंट करिए अपने वित्तीय सलाहकार से संपर्क जरूर करिएगा। तो दोस्तों ये रहा आज का वीडियो। इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन हिट करना तो बिल्कुल ना भूलें, ताकि नए वीडियो की जो अपडेट्स है आपको ऐसे ही समय समय पे मिलता रहे। जय हिंद दोस्तों।